Good morning everyone. तो आज हमारी क्लास जो है ecology की, जैसा कि हमने वादा किया था आठ बजे आपके सामने हम लेकर इसे हाजिर हैं। ecology की ये हमारी क्लास है, लेक्चर हमारा जो है ये छठा है। इससे पहले पाँच लेक्चर्स ecology के आ चुके हैं जो एकदम UPSC के सिलेबस के अकॉर्डिंग हम स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं। तो पाँच पाँच लेक्चर्स आप पिछले जाके पहले देख लीजिए, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए। ये रहे हम और ये हमारा ecology का इस समय टॉपिक चल रहा है। ये हमारे जो चैनल का नाम है एग्रीकल्चर फॉर civil services, मतलब civil services के लिए आपको तैयारी अगर करनी है, ऑप्शनल agriculture लेके अगर आप करना चाहते हैं तो हिंदी में आपको पीडीएफ नोट्स और लेक्चर्स अवेलेबल करवाए जाएँगे। ठीक है, चलिए आज स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक जो हमारा है, जो ecology का हम अगर सिलेबस देखेंगे तो हमारा जो सेकेंड सिलेबस में टॉपिक होगा वो हमारा क्या दिखेगा आपको, वो हमारा दिखेगा physical and social environment as factor of crop distribution and production. मतलब जो फिजिकल और सोशल एनवायरनमेंट है वो कैसे, उसमें कौन-कौन से कारक हैं जो crop distribution को प्रभावित करते हैं। तो अगर हम एक बार देखें कौन-कौन से कारक हैं जो फसल वितरण को प्रभावित करते हैं, कहाँ कौन सी फसल का जो है उत्पादन किया जाएगा। सबसे पहले जो फैक्टर्स में अगर हम देखेंगे तो नेचुरल फैक्टर्स, नेचुरल फैक्टर्स में अगर हम देखें तो हमारा क्या है, नेचुरल फैक्टर्स में रेनफॉल है, सॉइल है, क्लाइमेट है, ये सारे फैक्टर्स हम आपको नेक्स्ट लेक्चर में आपको डिटेल से समझाएँगे। अभी जो है आपको सिर्फ यहाँ पर बेस स्ट्रॉन्ग करवाया जाएगा और कुछ थ्योरीज जो साइंटिस्ट ने दी हैं उनके बारे में डिटेल में समझाया जाएगा। ठीक है, इन जो ये फैक्टर्स हैं इनको डिटेल में नेक्स्ट लेक्चर में आपको समझाया जाएगा, पार्ट टू जब इसका आएगा। ठीक है, तो ये हमारा क्या है, नेचुरल फैक्टर, रेनफॉल और सॉइल क्लाइमेट, ये हमारा जो है क्या है, क्लाइमेटिक फैक्टर में आते हैं नेचुरल में। हिस्टोरिकल फैक्टर्स की अगर बात किया जाए तो land type, type of ownership of land and tenure system, ये सब प्रभावित करते हैं क्या, हमारे फसल वितरण को। सोशल फैक्टर में कस्टम, ट्रेडिशन, सोशल एनवायरनमेंट प्रभावित करता है। इकोनॉमिक में price, income, input price, size of holding, ठीक है, और इसके अलावा डिमांड, ये सब प्रभावित करते हैं। गवर्नमेंट पॉलिसीज में टैक्सेस, सब्सिडीज, एमएसपीज और एक्सपोर्ट पॉलिसीज प्रभावित करते हैं। कैसे, कैसे जहाँ पर जितनी रेनफॉल होगी उस हिसाब से वहाँ का प्रोडक्शन होगा। जैसे आप एक एग्जांपल के तौर पर देखिए, हम लोग पैडी का जो मतलब धान हमारा है उसका उत्पादन कहाँ करते हैं, मैक्सिमम वेस्ट बंगाल में करते हैं। ठीक, तो वेस्ट बंगाल में हमारा क्या है, धान सबसे ज़्यादा पानी चाहने वाली फसल है, इसलिए उसका उत्पादन हम कहाँ कर रहे हैं, वेस्ट बंगाल में कर रहे हैं। वैसे ही पंजाब के लिए जो हमारे पंजाब का जो इन्वायरमेंट है वो हमारा किसके लिए अच्छा है, गेहूं के लिए अच्छा है, तो इसलिए हम वहाँ पर गेहूं उत्पादन ज़्यादा से ज़्यादा कर रहे हैं। ठीक है, ऐसे ही हमारा क्लाइमेट भी बहुत प्रभावित करता है, टेम्परेचर बहुत प्रभावित करता है, रेनफॉल बहुत प्रभावित करता है। ये सारी चीज़ें हमारी क्या करती हैं, प्रभावित करती हैं किसको। जैसे हम सेब, सेब कहाँ उगा रहे हैं, हम लोग जम्मू कश्मीर में उगा रहे हैं, हम लोग तमिलनाडु में सेब नहीं उगा रहे हैं। ठीक है, तमिलनाडु में हम लोग क्या उगा रहे हैं, कोकोनट उगा रहे हैं, जबकि कोकोनट हम कहाँ नहीं उगा रहे हैं, जम्मू कश्मीर में नहीं उगा रहे हैं। क्या कारण है उसका, क्लाइमेट का कारण है, उसके टेम्परेचर का कारण है। ठीक है, जिसके कारण हम वहाँ नहीं उगा पा रहे हैं। ठीक है, एक रीज़न ये हो गया। दूसरा रीज़न हमने क्या बताया, हिस्टोरिकल फैक्टर। हिस्टोरिकल फैक्टर में जैसे क्या है, लैंड टाइप।
जैसे मूंगफली हम राजस्थान में उगा रहे हैं, क्यों? वहाँ पर हमको जो सैंडी सॉइल है वो चाहिए होती है मूंगफली के उत्पादन के लिए। सैंडी सॉइल जहाँ होगी वहाँ पर हम क्या उगाएंगे? मूंगफली उगाएंगे, ठीक है। इसके अलावा जैसे अब जहाँ ऐसे ही लैंड टाइप में अलग अलग जगह के लिए अलग अलग चीज़ के लिए अलग अलग बर्फीली मृदा चाहिए होती है कपास की खेती, उसके आ, आ, कोकोआ की खेती के लिए, ठीक है। तो उसके लिए सेब की खेती के लिए हमें क्या चाहिए होती है? बर्फीली मृदा चाहिए होती है। तो वहाँ हम क्या उगाते हैं? तो जम्मू कश्मीर में उगाते हैं, जहाँ बर्फ़ जैसा माहौल होगा, ठीक है। इसके अलावा लैंड टेन्योर सिस्टम, किसके हाथ में जो है ज़मीन रहती है, ये सारी चीज़ें भी प्रभावित करती हैं किसको? हमारी जो है agriculture को। इसके अलावा सोशल फैक्टर्स में अगर बात किया जाए, कस्टम और ट्रेडिशंस, ये थोड़ा सा जो है हम अगर देखा जाए एथिक्स का पार्ट हो गया। कस्टम्स और ट्रेडिशन में ज़रा सा अंतर होता है। कस्टम जो हमारे हैं, जो ऐसे रीति रिवाज जो हमारे पास कानूनी रूप से लिखित नहीं है, तो हमारे क्या कहलाते हैं? कस्टम्स। वही कस्टम अगर तीन से चार पीढ़ियों तक चलते रहे तो उन्हें कहा जाता है ट्रेडिशंस, परंपराएं, ठीक है। तो कस्टम और ट्रेडिशंस में जो हमारी खेती चली आ रही होती है, जैसे हमारे यहाँ का जो फसल सिद्धांत चला आ रहा है वो क्या है? हमारे यहाँ उगाया जाता है पैडी, व्हीट और शुगर केन। यही क्रम हमेशा हमारे यहाँ चलता है, ठीक है। इसके अलावा जब हम लोग क्रॉप रोटेशन करते हैं तो उसमें क्या उगा देते हैं? सरसों उगा देते हैं, या कभी कभार कोई दलहनी फसल उगाते हैं, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ का क्या है? क्रॉपिंग पैटर्न हो जाता है। उसी को हम क्या कहते हैं? कस्टम और ट्रेडिशन जो एक क्षेत्र पर चला रहता है उसी को हम क्रॉपिंग पैटर्न बोलते हैं, ठीक है। ऐसे ही हमारा सोशल एनवायरनमेंट, मतलब वहाँ का समाज जिस चीज़ की खेती को बढ़ावा देना चाहता होगा उस चीज़ को बढ़ावा देगा, ठीक है। ये भी प्रभावित करता है किसको? crop distribution को, ठीक है। अभी तक हम क्या जान लिए? नेचुरल जान लिए, हिस्टोरिकल जान लिए और सोशल जान लिए। अब इकोनॉमिक की बात करें, जैसे प्राइस, किस चीज़ के प्राइस कितने हैं, किस कौन किस भाव बिक रही है मार्केट में, ये जो है सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है। हम देख रहे हैं कौन सी चीज़ में हमारा सबसे ज़्यादा प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट के लिए हम देखेंगे उसका प्राइस क्या मार्केट में है, ठीक उस हिसाब से हम क्या करते हैं, अपनी फसल का चुनाव करते हैं। इसके अलावा इनपुट प्राइजेस, उसमें जो हम लागत लगा रहे हैं उसमें कितनी लागत लग रही है, इनपुट प्राइजेस कितने हैं, यानी उस पर लागत कितना लगा रहे हैं हम, लागत में कितना पैसा लग जाएगा। जैसे मान लो हम उगाना चाहते हैं गन्ना, लेकिन हमारे पास गन्ना उगाने के लिए उसकी गुड़ाई, निराई, बुआई के लिए पैसा नहीं है, तो हम गन्ना नहीं उगा पाएंगे। तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखा जाता है, ये भी प्रभावित करता है किसको, crop distribution को। इसके अलावा डिमांड्स प्रभावित करती हैं, जिस क्षेत्र में रहने वाले क्षेत्र लोगों के लिए जो डिमांड्स ज़रूरी होंगी वही जो है क्या होंगी, वहाँ वही खेती की जाएगी। ऐसे गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ प्रभावित करती हैं, गवर्नमेंट की कई सारी नीतियाँ होती हैं जो हमें प्रभावित करती हैं, जैसे टैक्सेस, किसी चीज़ पे सरकार क्या करे, टैक्स बढ़ा दे। अगर सरकार किसी चीज़ के उत्पादन पे टैक्स बढ़ा देगी तो लोग क्या करेंगे, उसका उत्पादन कम कर देंगे। भैया जितना उत्पादन से फायदा कमा रहे हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स देना पड़ जा रहा है, तो क्या करेंगे, उत्पादन कम कर देंगे। वहीं किसी पे सब्सिडी देने लगे, छूट देने लगे, ठीक है, जब छूट देने लगे तो यानी उत्पादन करो, सरकार भी उल्टा तुमको फायदा दे रही है, तो क्या करेंगे, उसका उत्पादन बढ़ा देंगे।
एमएसपी किसी चीज़ पे अगर बढ़ा दी जाए, सरकार क्या करती है, सरकार को अगर इस साल किसी चीज़ का प्रोडक्शन बढ़ाना है तो उसके क्या करती है, एमएसपी को बढ़ा देती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस को बढ़ा देती है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस जब बढ़ जाता है तो लोग उसी चीज़ की खेती करने लगते हैं, ठीक है। एक्सपोर्ट पॉलिसी, हम किस चीज़ को जो है एक्सपोर्ट पॉलिसी के तहत इंटरनेशनल मार्केट में बेच रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा, उस चीज़ की खेती हम ज़्यादा से ज़्यादा करना पसंद करेंगे। ये सारी चीज़ें हमारे क्या हैं, फैक्टर्स हैं, जिनको डिटेल में हम आपको नेक्स्ट चैप्टर जब पढ़ाएंगे तो ये फैक्टर्स जो है एकदम डिटेल में सब आपके सामने नोट्स में अवेलेबल होंगे, ठीक है। ये अभी हमने आपको क्या दिया है, एक ब्रीफ इंट्रो दिया है, जो नेक्स्ट लेक्चर में आपको हम पढ़ाने वाले हैं उसके बारे में। इस लेक्चर में आपको क्या पढ़ना है उसको ज़रा देखिए। इस लेक्चर में हमें पढ़ना है वैज्ञानिकों ने जो अपने अपने क्या दिए हैं, प्रिंसिपल्स दिए हैं, सिद्धांत दिए हैं, उनके बारे में थोड़ा सा जानना है। कई सारे साइंटिस्टों ने क्या किया है, साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या किया है, अपने अपने सिद्धांत दिए हैं किस बारे में, plant distribution के बारे में। एक एक को समझिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है जिन्हें आप समझेंगे तो आपको मजा आएगा, ठीक है। सबसे पहला क्या है, Good's principle of the plant distribution. एक गुड एक साइंटिस्ट हैं जिन्होंने अपने सिद्धांत दिए हैं किसके लिए, फसल वितरण के लिए, ठीक है। सस्य वितरण मुख्यतः जलवायु वितरण पर आधारित होता है। किस पे आधारित होता है, क्लाइमेट पे, ठीक है। इन्होंने पहली बात क्या रख दी कि क्लाइमेट भैया बहुत ज़रूरी है। पहली बात इन्होंने रख दी कि क्लाइमेट ज़रूरी है। दूसरी बात, दूसरी बात अगर किया जाए, इडेफिक फैक्टर इन्होंने कहा, क्या कहा, इडेफिक फैक्टर। इन्होंने कहा कि इडेफिक फैक्टर जो है सॉइल बहुत ज़रूरी होता है। तीसरा इन्होंने क्या कहा, सबसे पहले उन्होंने कहा क्लाइमेट, दूसरा इन्होंने कहा सॉइल, तीसरा इन्होंने एक और चीज़ बताई, सक्सेशन ऑफ फ्लोरा बहुत ज़रूरी है, प्लांट crop distribution को प्रभावित करने वाला बहुत ज़रूरी कारक है। अब ये सक्सेशन ऑफ फ्लोरा क्या होता है, सक्सेशन ऑफ फ्लोरा कहा जाता है एक ecology का बहुत अच्छा टर्म है, जिससे जो प्लांट होता है, ठीक, ये प्लांट है, अब ये प्लांट क्या करता है, धीरे धीरे टाइम टू टाइम अपने आप में कुछ परिवर्तन करता रहता है, ठीक है। कुछ टाइम टू टाइम क्या करता रहता है, अपने आप में परिवर्तन करता रहता है। किसी निश्चित क्षेत्र में किसी निश्चित समय प्लांट स्पीसीज में जो परिवर्तन होते हैं उसे कहा जाता है सक्सेशन ऑफ फ्लोरा। ये भी हमारे crop distribution को प्रभावित करता है। धीरे धीरे जब हमारा प्लांट क्या करता है, अपने आप में कुछ ना कुछ चेंजेस लाता रहता है टाइम के साथ में, उसे ही सक्सेशन ऑफ फ्लोरा कहा जाता है। ये crop distribution को प्रभावित करता है, ऐसा गुड्स मानते थे, ठीक है। इसके अलावा पौधों के स्थानांतरण यानी माइग्रेशन। अब माइग्रेशन पौधे का दो तरीके से हो सकता है। माइग्रेशन, इन्होंने कहा कि माइग्रेशन प्रभावित करता है, पौधे का जो माइग्रेशन है वो प्रभावित करता है किसको, crop distribution को। तो माइग्रेशन के लिए इन्होंने कहा कि दो चीज़ें जिम्मेदार होती हैं। एक तो होता है क्या, इन्होंने कहा कि डिस्पर्सल। ये आप जब वीड पढ़ेंगे तब भी ये टर्मिनोलॉजी पढ़ने को आपको मिलेगी जब वीड हम आपको पढ़ाएंगे। दूसरा इन्होंने क्या बनाया, डिसिमिनेशन, ठीक है, डिसिमिनेशन और डिस्पर्सल। यह है हमारा डिस्पर्सल, ये हमारा क्या है, डिसिमिनेशन।
डिस्पर्सल और डिसिमिनेशन में अंतर सिर्फ इतना ही होता है, दोनों क्या करते हैं, माइग्रेशन करवाते हैं, लेकिन अंतर बस इतना होता है, ये फिजिकल फैक्टर के द्वारा जब माइग्रेशन होता है तो उसे डिस्पर्सल कहा जाता है, वहीं बायोलॉजिकल फैक्टर के द्वारा जब माइग्रेशन होता है तो उसे डिसिमिनेशन कहा जाता है। जैसे हम लोग जब पॉलिनेशन पढ़ते हैं तो क्या पढ़ते हैं, हम लोग पढ़ते हैं कि रिफ्लेक्शिया एक नाम का फूल होता है। क्या होता है? रिफ्लेक्शिया नाम का एक फूल होता है। अभी रिफ्लेक्सिया नाम का फूल जो होता है इसका परागण किसके द्वारा होता है? हाथी के द्वारा होता है। और हाथी क्या है? एक जीव है, जो क्या हो जाएगा? बायोलॉजिकल फैक्टर हो जाएगा। जबकि गेहूं में हमारा परागण किसके कारण होता है? एक हमारा फिजिकल फैक्टर है। फिजिकल फैक्टर कौन होता है? जैसे हमारा क्या है, एयर है, ठीक है, या एयर हमारा है, एयर हमारा है या फिर वाटर हमारा है, ये सब क्या है? ये हमारे क्या है, फिजिकल फैक्टर है, जिनके कारण डिस्पर्सल होता है। स्थानांतरण माइग्रेशन किसके द्वारा होगा? एयर, वाटर, इन सब के द्वारा हो तो हमारा फिजिकल फैक्टर, तो उसे डिस्पर्सल कहेंगे। इसके अलावा बायोलॉजिकल फैक्टर हाथी द्वारा हो, मधुमक्खी द्वारा हो, कीड़े द्वारा हो, तो इसे क्या बोलेंगे? डिसिमिनेशन बोलेंगे, ठीक है। ये फसल वितरण को ये भी प्रभावित करते हैं। समुद्री व स्थल के किनारे, जैसे जिन्हें हमको बोलते हैं इकोटोन, जैसे जहाँ हम आपको बताए थे ये नदी है, समुंदर है, जिस क्षेत्र में ये मिलते हैं, जो यानी समुंदर का किनारा ये हो गया, अब ये स्थल का किनारा ये हो गया, इस बीच वाले क्षेत्र को बोला जाता है क्या? इकोटोन बोला जाता है। इकोटोन जो हमारे होते हैं ये हमारे लिए क्या होते हैं, यहाँ पर बहुत सारी जैव विविधताएं पाई जाती हैं, इतनी ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है। हॉटस्पॉट ज़्यादातर यहीं पर डेवलप होते हैं। जैसे हमारे हॉटस्पॉट कहाँ पर हैं? भारत में चार हॉटस्पॉट हैं, आपको बता दें, टोटल विश्व भर में बीस हॉटस्पॉट माने जाते हैं, इसमें से चार कहाँ हैं? भारत में हैं। अब भारत में हॉटस्पॉट कहाँ कहाँ पे हैं? सबसे पहला हमारा क्या है, वेस्टर्न घाट पे है एक, एक हमारा कहाँ है, ये हमारा वेस्टर्न घाट है, ठीक है, ये हमारा ईस्टर्न घाट है, दो हमारे हॉटस्पॉट ऐसे ही हो गए। एक हमारा क्या है, ये हमारा अंडमान निकोबार वाला क्षेत्र है, ठीक है, अंडमान निकोबार वाला क्षेत्र भी क्या है हमारा किनारे वाला क्षेत्र है, तो अंडमान निकोबार वाले क्षेत्र के रीजन पे भी हम क्या कहते हैं, हॉटस्पॉट बोलते हैं। एक हमारा हिमालय वाला है, सिर्फ एक हमारा ऐसा हॉटस्पॉट बना हिमालय वाले रीजन में जो हमारा समुद्र में नहीं जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो इससे आपको पता चलता है कि इकोटोन हमारा क्या है, कितनी ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी अपनी रखता है, क्योंकि जहाँ सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी होती है उसी को हॉटस्पॉट कहा जाता है। हॉटस्पॉट किसे कहते हैं? जहाँ बायोडाइवर्सिटी ज़्यादा होती है। तो इकोटोन्स जो हमारे हैं वहीं पे हमारे मैनग्रोव्स पैदा होते हैं, सारी विविधताएं जो है वहीं पाई जाती हैं, इसीलिए जो है उसको भी इन्होंने क्या कहा, प्लांट डिस्ट्रीब्यूशन का एक कारक माना, ठीक है। गुड के अनुसार इन्होंने क्या क्या कारक बता दिए, पहला बता दिया क्लाइमेट, दूसरा बता दिया एडेफिक, तीसरा बना दिया सक्सेशन ऑफ फ्लोरा, चौथा बता दिया माइग्रेशन स्थानांतरण, पांचवा बता दिया क्या हमारा इकोटोन हमारा जो है, ये सब कारक हैं क्रॉप को डिस्ट्रीब्यूशन को प्रभावित करने वाले, ठीक है। इसके बाद दूसरे बात करते हैं हमारा होलो कोइनोटिक कॉन्सेप्ट। क्या है? होलो कोइनोटिक कॉन्सेप्ट, ठीक है। होलो कोइनोटिक कॉन्सेप्ट, होलो का मतलब क्या होता है? होल जहां पर आ जाए इसका मतलब क्या है? संपूर्ण से है, ठीक है, संपूर्ण, ठीक है, संपूर्ण से है कोइनोटिक कॉन्सेप्ट। एक्चुअली ये बिलिंग्स ने दिया था क्रॉप्स में। इससे पहले जो हमारे थे उसको, इसको जो है एक ब्रिटेन के साइंटिस्ट थे, उन्होंने जो है इस कॉन्सेप्ट को सबसे पहली बार डेवलप किया था। अ, नाम उनका शायद हमें नहीं याद आ रहा है, ठीक है। उन्होंने जो है इसको सबसे पहले डेवलप किया था। उन्होंने इसका मतलब क्या बताया था होलोकोइनोटिक का, उन्होंने बताया था कि जितने भी जो हमारे बायोलॉजिकल और बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट होते हैं, इनके बीच में कोई भी दीवार नहीं होती, कोई भी बैरियर नहीं होता है, ये एक दूसरे को हमेशा प्रभावित करते हैं। तो इन्होंने इसी कॉन्सेप्ट को जो है crop distribution में बिलिंग्स ने थोड़ा सा और डिटेल में बताया। इन्होंने बताया कि ये प्लांट है, इस प्लांट को बहुत सारी चीज़ें प्रभावित करती हैं। जैसे इन्होंने तीन मुख्य काजल कारक लिए। पहला इन्होंने कहा कि क्लाइमेट प्रभावित करता है, ठीक। दूसरा इन्होंने क्लाइमेट पहला बताया, दूसरा इन्होंने क्या बताया, इन्होंने कहा कि सॉइल प्रभावित करता है, सॉइल से रिलेटेड जितने भी फैक्टर्स होंगे वो प्रभावित करते हैं। तीसरा इन्होंने कहा बायोटिक कंपोनेंट प्रभावित करते हैं, बायोटिक कंपोनेंट प्रभावित करते हैं। तीन कारक सिर्फ बताए। अब इन्होंने क्या बताया था, हम सबसे पहले क्या बताया, क्लाइमेट। क्लाइमेट में इन्होंने बताया कि टेरेस्ट्रियल रेडिएशन प्रभावित करती है, सोलर रेडिएशन प्रभावित करती है, कॉस्मिक रेडिएशन प्रभावित करती है, एटमॉस्फेरिक कंपोजिशन प्रभावित करती है, और ये तुम्हारा क्या है, डब्ल्यू विंड प्रभावित करती है, वाटर प्रभावित करता है, फायर प्रभावित करती है। ये सब हमारे क्या हो गए, ये हमारे हो गए सारे के सारे क्लाइमेटिक, ठीक है, ये सारे हमारे हो गए क्लाइमेटिक। इसके बाद इन्होंने बताया कि सॉइल से रिलेटेड, जैसे इन्होंने बताया टोपोग्राफी। टोपोग्राफी हमारा क्या होता है, उच्चावच। उच्चावच मतलब कहीं की ऊंचाई, ये हमारा क्या है, ये पर्वत है, ये हमारा क्या है, पर्वत है, ये हमारा क्या है, पठार है, ये हमारा क्या है, मैदान है, ठीक है। ये हमारे क्या है, विभिन्न उच्चावच है, विभिन्न हाइट्स हैं, डिफरेंट हाइट्स हैं। डिफरेंट हाइट्स जो है ये प्रभावित करती हैं किसको, ये हमारी प्रभावित करती हैं किसको, प्लांट्स को, ठीक है। तो जो ये हमारे थे, ये हमारे क्या थे, ये हमारे जो है सॉइल वाले कॉन्सेप्ट हो गए, सॉइल, पेरेंट मटेरियल, ग्रेविटी और टोपोग्राफी। टोपोग्राफी आपको हम समझा रहे थे क्या होता है। टोपोग्राफी जैसे हमारे क्या है, विभिन्न उच्चावच हैं, पर्वत है, पठार है, मैदान है, ठीक है। पर्वत, पहाड़ी, पठार, मैदान, ये सब क्या है, विभिन्न हाइट है, तो हाइट के हिसाब से बांटा जाता है, तो उसे टोपोग्राफी बोलते हैं, उच्चावच बोलते हैं, ठीक है। ग्रेविटी हमारी प्रभावित करती है, पेरेंट मटेरियल हमारे प्रभावित करता है और सॉइल का टाइप प्रभावित करता है। तो ये चार चीज़ें हमारी क्या हो गई, ये सॉइल से रिलेटेड हो गई। इसके अलावा बायोटिक में हमारे अदर प्लांट्स प्रभावित करते हैं प्लांट डिस्ट्रीब्यूशन को, एनिमल्स प्रभावित करते हैं और पीपल्स, लोग प्रभावित करते हैं, हम जैसे लोग प्रभावित करते हैं, सरकारें प्रभावित करती हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमारी क्या हो गई, ये हमारी सारी चीज़ें हो गई क्या, हमारी जो है ये हो गई बायोटिक, ठीक है। तो ये तीन कंपोनेंट जो है बताए थे किसने हमारे, ये हमारे बिलिंग्स काका ने बताए थे, बिलिंग्स ने बताए थे, इसे हम बोलते थे होलोकोइनोटिक कॉन्सेप्ट, ठीक है। ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, जो हमारे दूसरा कॉन्सेप्ट है, ठीक है, सेकंड कॉन्सेप्ट है। तीसरे कॉन्सेप्ट की ओर चलते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग जो हमारा है, ये हमारे थे law of minimum बताए थे justice von Liebig. Justice von Liebig कहने लगे कि भैया ऐसा है कि पौधे की वृद्धि जो है उस खाद्य पदार्थ पर, उस मिनरल पर, खाद्य पदार्थ छोड़ो यहाँ पर होना चाहिए था मिनरल, ठीक है, उस तत्व पर या उस मिनरल पर निर्भर करती है जो उसे सबसे कम मात्रा में दिया जाता है, ठीक है। जैसे इन्होंने बताया, जैसे एक ये कॉन्सेप्ट देखो, ये तुम्हारा समझाने के लिए बनाया हमने एक, जैसे सल्फर हमारा है, मैग्नीशियम है, ये कैल्शियम है, नाइट्रोजन है, बोरान है, आयरन है, मोलिब्डेनम है, लाइट, ये सॉइल कंडीशन, ये वाटर, ये सोडियम है, मैग्नीशियम है, कॉपर है, जिंक है, फास्फोरस है, पोटेशियम है, सल्फर, सब दे डाला हमने इनको, ठीक है। यहाँ पे एक छोटा सा बना था जिसका हम कहते हैं क्या, मान लो यहाँ पर कोई भी एक मान लो जैसे नाइट्रोजन यहाँ नहीं यहाँ था, ठीक, जो नाइट्रोजन हमने सबसे कम दिया था, यानी जो सबसे कम दिया था, यील्ड हमारी उतनी होगी जितना हमारा ये हमारा क्या होगा, नाइट्रोजन होगा। यानी जो सबसे कम मात्रा में हम देंगे यील्ड हमारी उतनी होगी, उत्पादन हमारा उतना ही होगा। ये उत्पादन को प्रभावित करने वाला लीबिंग का कारक था, ठीक है। लीबिंग ने ऐसा जो है इतना गजब का कॉन्सेप्ट बनाया, जैसे मान लो आपको एक बात समझाएं, जैसे मान लो आपको बनाना है खाना, ठीक है, खाना बनाना है आपको, मान लो बनाना है खिचड़ी। खिचड़ी में आप क्या डालते हैं, दाल डालते हैं, ठीक है, चावल डालते हैं, ठीक है, नमक डालते हैं, ये तीन और प्लस पानी डालते हैं, ठीक। अब आपको खिचड़ी बनानी है जो है, आपको सोच रहे हैं कि जितनी भी खिचड़ी बन जाए उतनी हमारे लिए कम है, ठीक है, हमको मान लो बहुत खिचड़ी बनानी जितनी हम बना सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपके पास जो है नमक दो ही चम्मच है, नमक दो ही चम्मच आपके पास होगा तो और दाल आपके पास एक बोरी रखी है, चावल आपके पास एक बोरी रखा है, पानी का एकदम हज़ार लीटर वाला टैंकर फुल रखा है, नमक आपके पास दो ही चम्मच है, तो आप क्या खिचड़ी कितनी बना पाएंगे, जितनी उस दो चम्मच नमक से खिचड़ी बन पाएगी उतनी आप खिचड़ी बना पाएंगे। चलिए, आपके पास नमक एक बोरी है, ठीक है, दाल आपके पास सिर्फ कितनी है, सौ ग्राम है, ठीक, और चावल आपके पास है खूब पर्याप्त, पानी आपके पास है खूब पर्याप्त, तो आपको अगर खिचड़ी बनानी है तो आप खिचड़ी उतनी बना पाएंगे जितनी हमारी सौ ग्राम दाल से बन सकती है। मतलब जो सबसे लोएस्ट फैक्टर होगा वही प्रभावित करेगा प्रोडक्शन को, उतना ही प्रोडक्शन होगा जितना जो है हम सबसे निम्नतम वाले को जितनी मात्रा होगी, ठीक है। ये हमारा किसका था, लॉ ऑफ लीबिंग, इसी को बोलते हैं law of minimum. मिनिमम मतलब क्या, सबसे कम से कम जो मिनिमम होगा वही जो है हमारा क्या करेगा, निर्धारित करेगा कि उत्पादन कितना होगा। ये हमारा किसका कॉन्सेप्ट है, जस्टिस वॉन लीबिंग का कॉन्सेप्ट है। लीबिंग नाम है वैसे, लीबिंग हम लोग पढ़ते हैं उनको, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं उन्हीं को। फिर आते हैं ब्लैकमैन। ब्लैकमैन जो है ये 1905 में एक थ्योरी दे दिए थे जिसे कहते हैं ऑप्टिमा और लिमिटिंग फैक्टर। ये लगभग कुछ कुछ जो है इससे मिलती जुलती थी किससे, लीबिंग की थ्योरी से, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर अंतर था। इन्होंने कहा कि जब एक प्रक्रिया को शीघ्रता से करने के लिए कुछ कारकों की आवश्यकता होती, कुछ फैक्टर्स चाहिए हमको, मान लो कोई प्रक्रिया करना है तो उसे हम कुछ फैक्टर्स उसमें हमको जरूरत होती है, कुछ फैक्टर्स की जब जरूरत होती है तो उस प्रक्रिया की दर यानी जो रेट ऑफ प्रोसेस है, रेट ऑफ प्रोसेस है, मतलब जो हमारा रेट ऑफ प्रोसेस है, कोई भी प्रक्रिया जब हम कर रहे हैं तो उसका रेट ऑफ प्रोसेस जो है वो जो सबसे कम मात्रा में जो है उसको फैक्टर मिल रहा होगा उसी पे निर्धारित होगा। जैसे जैसे मान लो हम लोग जानते हैं फोटोसिंथेसिस, रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस, हम लोग एक क्या एग्जांपल लेते हैं, प्रोसेस की बात हो रही प्रक्रिया की, तो प्रक्रिया के तौर पे हम क्या लेते हैं, फोटोसिंथेसिस। हम लोग जानते हैं फोटोसिंथेसिस के लिए हमको किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है, हमें ज़रूरत होती है कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है, हमें जल की ज़रूरत होती है और हमें लाइट की ज़रूरत होती है, ठीक है। तब हमारा क्या बनता है, ये हमारा भोजन बन जाता है, C six H twelve O six और ऑक्सीजन रिलीज हो जाता है, ठीक। ये हमारा कॉन्सेप्ट है किस चीज़ का, फोटोसिंथेसिस का, ठीक है। हमारे लिए क्या क्या ज़रूरी है अभी, हमारे लिए सी ओ टू ज़रूरी है, ठीक है, सी ओ टू जरूरी है, एच टू ओ जरूरी है, ठीक है, रेट और लाइट जरूरी है, ठीक। अब मान लो कि सी ओ टू हमें जो है एक मिल रही है एक लिमिटेड मात्रा में, ठीक है, सी ओ टू हमें इतनी मिल रही है और हमें क्या मिल रही है, लाइट इतनी मिल रही है, ठीक है। लाइट की ये हमारी मात्रा है, लाइट हमारी इतनी मिल रही है, लाइट हमारी जब इतनी मिल रही है और सी ओ टू इतनी मिल रही है तो हमारा रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस क्या होगा, इतना होगा, ठीक। मान लो हमारी लाइट की इंटेंसिटी हम यहीं पे बढ़ाते चले जाएं और सी ओ टू का कॉन्सेंट्रेशन हम ना बढ़ाएं, ठीक है, मतलब इंटेंसिटी ऑफ लाइट हम यहाँ पर सीमित कर दिए यहीं पे, ठीक है, इंटेंसिटी ऑफ लाइट इतनी है, ठीक है। अब तुम चाहे सी ओ टू जितनी बढ़ाती चले जाओ, सी ओ टू तुम यहाँ तक सी ओ टू बढ़ाया था तो मतलब लाइट बढ़ाया था तो ठीक था, लेकिन उसके बाद हम अगर लाइट बढ़ा रहे हैं तो कोई फ़ायदा उससे नहीं होने वाला है, ठीक है। ऐसे हम जो है क्या किए, लाइट को थोड़ा सा और इंक्रीज़ किए तो सी ओ टू थोड़ा सा और ज़्यादा की ज़रूरत पड़ने लगी, ये हमारा फेज़ बन जाएगा, ठीक है। सी ओ टू इतनी ले लो और लाइट इतनी ले लो और इससे हमारा क्या होगा, यहाँ पर फोटोसिंथेसिस, रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस ये हो जाएगा। सी ओ टू इतनी ले लो, लाइट इतनी ले लो, रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस ये हो जाएगा। मतलब हमको क्या करना है, दोनों को एक मात्रा में बढ़ाना पड़ेगा। जैसे हम क्या कहते हैं, फार्मूला बनाते हैं हम क्या, six C O two plus twelve H two O, ठीक। इनसे हमारा क्या बनता है, एक मोल बनता है किसका, C six H twelve O six का, ठीक है। अब मान लो हमारे पास जल के हो जाए हमारे पास चौबीस अणु, ठीक है, बारह की जगह कितने हो जाएं, चौबीस अणु हो जाएं, लेकिन हमारे पास सी ओ टू छः ही रहे तो हम क्या कर पाएंगे, कभी फोटोसिंथेसिस ये दुगना हो पाएगा, ग्लूकोज नहीं हो पाएगा। हमारे लिए इसको भी डबल करना जरूरी है। तो हमारा जो सबसे कम होगा, सबसे कम मात्रा में होगा, वही प्रभावित करता है किसको, हमारी किसी भी प्रोसेस को। ये हमारा क्या है, लिमिटिंग फैक्टर या लॉ ऑफ ऑप्टिमा, जिसे हमारा दिया था ब्लैकमैन ने, कब, उन्नीस सौ पाँच में। ये थ्योरी है जो है ब्लैकमैन की, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट आपको अगर समझ में आ गया हो तो एकदम कमेंट में सेक्शन में बताइए ज़रूर भैया। आगे जो है बढ़ते हैं लिविंगस्टन काका की थ्योरी पे। लिविंगस्टन ने कहा कि ऐसा है, देखो भैया, हम मान गए तुम लोग जितना जितना हमको ये सब लोग बताए हो कि हाँ उनको ये जो इनकी इनसे कहे कि भैया तुम ये जो बताए हो इतना नौटंकी, ये सब कॉस्मो रेडिएशन और सोलर रेडिएशन और विंड और वाटर सब बताए हो, सब हम मान गए। लेकिन एक बात बताएं भैया, ये सब तुम जो बातें कर रहे हो, तुम लोग कह रहे हो कि हाँ एक चीज़ बढ़ाते चले जाओ, ये भी बढ़ाते चले जाओ तो जो है प्रोडक्शन बढ़ता चले जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता है। हर चीज़ की होती है अति, ठीक है, <coughs> किसी की अति जो है अच्छी नहीं होती है, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि किसी भी फंक्शन के लिए एक अधिकतम और एक न्यूनतम जो है जीरो पॉइंट होता है, ठीक है। सी ओ टू जो है अगर हम लोग क्या करें, फोटोसिंथेसिस का ही प्रोसेस ले लेते हैं। चलो अब एक बार एग्जांपल लिए हैं तो फोटोसिंथेसिस का ही प्रोसेस ले लेते हैं। अब फोटोसिंथेसिस की अगर हम बात कर रहे हैं, इसमें जरूरी होता है सी ओ टू का, ठीक है, सिक्स सी ओ टू है, ट्वेल्व एस टू है, तो हमारा क्या हो गया एक ग्लूकोज। यहीं बारह हो जाए, यहाँ चौबीस हो जाए तो दो ग्लूकोज, यहाँ मतलब अठारह हो जाए, यहाँ छत्तीस हो जाए तो तीन ग्लूकोज। लेकिन इसकी भी एक लिमिट होगी, एक upper लिमिट हर चीज़ की होती है। Everybody has a upper limit and everybody has a lower limit. जैसे टेम्परेचर की अगर हम बात करें, टेम्परेचर हमारा अगर जीरो से नीचे चला जाए तो कोई प्लांट सर्वाइव नहीं कर पा रहा है, वहीं हमारा अगर पचास साठ से ऊपर चला जा रहा है तब भी कोई प्लांट सर्वाइव नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो हर चीज़ की क्या होती है, एक लोअर लिमिट होती है, एक upper लिमिट होती है, जिसके बाद जो है क्या होता है, प्रोडक्शन जीरो हो जाता है। इसी को बोलते हैं लिविंगस्टन या श्रीव्स का फिजियोलॉजिकल लिमिट थ्योरी। लिमिट का मतलब क्या है, हर चीज़ की एक लिमिट होनी चाहिए, ठीक है। एक upper लिमिट है और एक लोअर लिमिट है, जहां पर जो है प्रक्रिया वो शून्य हो जाएगी। अगर इससे ज़्यादा जो है टेम्परेचर बढ़ा तो प्रक्रिया शून्य, इससे कम टेम्परेचर गया तो प्रक्रिया शून्य, इससे ज़्यादा पानी हुआ तो प्रक्रिया शून्य, इससे ज़्यादा जैसे कम पानी होता तो क्या होता है, सूखा हो जाता है, बहुत ज़्यादा पानी होता है वाटर लॉक कंडीशन हो जाती है, बाढ़ आ जाती है। तो सारे चीज़ों का जो लिमिट होती है वो सेट होती है, एक upper लिमिट और एक लोअर लिमिट। यही हमारा जो है लिविंगस्टन और श्रीव ने मिलकर बताया था, इसी को फिजियोलॉजिकल लिमिट थ्योरी कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारे ओडम काका है। ओडम काका क्या है, ये हैं ecology के पप्पा, ठीक है। क्या है, फादर ऑफ ecology, ecology के क्या है, फादर हैं। अब जो घर में पिताजी होते हैं वो क्या करते हैं भैया, चार भाइयों की सबकी सुनते हैं, उसके बाद कहते हैं चलो तुम लोग की सही है, ये बीच का रास्ता है, सब लोग की बातें सही है। अब सब लोग बहस कर रहे थे कि ये जरूरी फैक्टर वो जरूरी फैक्टर। लीबिंग ने कहा रुको भैया अभी बता रहे हैं, सब लोग मिलो इधर, जो है तुम आओ लीबिंग इधर, तुम आओ ब्लैकमैन, तुम आओ लिविंगस्टन और श्रीव, सब लोग बहुत सही हो, हम बताते हैं तीनों लोग सही हो, तीनों लोग के लिए बहुत जरूरी है कॉन्सेप्ट हम दे देते हैं। तो ओडम ने अपना कुछ नहीं किया, तीनों को उठा के एक ही में क्या कर दिया, मर्ज कर दिया। उन्होंने बताया कि तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, तीनों पहले सुना उन्होंने, समझा और समझ के फिर बताया। क्या बताया कि पदार्थ की वे मात्राएं जो पौधों के विकास के लिए कम से कम मात्रा में हमारे पास अवेलेबल होंगी। जैसे हम नमक वाला कॉन्सेप्ट बताए थे, इन्होंने क्या कहा, लीबिंग की बात मान ली, ठीक है, लीबिंग की बात मान ली, कहा कि जो हमारे पास सबसे कम होगा उसी पे जो है हमारा जो, अ, प्रोडक्शन हमारा है, जो हमारा उत्पादन है वो निर्भर करेगा, ठीक है। इसके बाद इन्होंने बताया भौतिक कारक, जलवायु और मृदा। इन्होंने कहा कि दूसरा जो फैक्टर है crop distribution को प्रभावित करने या क्रॉप प्रोडक्शन को प्रभावित करने वाला, वो हमारा क्या होता है, फिजिकल फैक्टर होता है। जैसे जलवायु है, जैसे मृदा है और जैसे टेम्परेचर है, बहुत सारी चीज़ें हैं हमारी जो प्रभावित करती हैं, यानी फिजिकल कारक। ये सब जो है आपको कल डिटेल में हम पढ़ाएंगे। फिजिकल फैक्टर, सोशल फैक्टर, यही तो हमारा सिलेबस है। इसको हम जो है कल अगले लेक्चर में जो है पूरा डिटेल में एक एक चीज़ को जो है कैसे प्रभावित करता है, कैसे क्या क्या प्रभाव पड़ते हैं उसके सॉइल पे और मृदा पे, ये सब समझाएंगे आपको, ठीक है। इसके अलावा पौधे की उनकी सहनशीलता की क्षमता, इन्होंने कहा कि पौधे, वही upper लिमिट और लोअर लिमिट, मतलब यही लिविंगस्टन और श्री वाला मान लिया। इन्होंने कहा कि हर चीज़ की एक क्या होती है, upper लिमिट होती है, और हर चीज़ की एक लोअर लिमिट होती है। जैसे लाइट, टेम्परेचर, वाटर अवेलेबिलिटी की क्या होती है, एक upper लिमिट होती है, एक लोअर लिमिट होती है। अगर इससे कम लाइट हुई तो प्रोडक्शन नहीं होगा, उससे ज़्यादा लाइट हुई तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगी, इससे कम टेम्परेचर हुआ तो जो है प्रोडक्शन नहीं होगा, इससे ज़्यादा टेम्परेचर हुआ तो भी प्रोडक्शन नहीं होगा, ठीक है। एक लिमिट सेट हो जाती है हर चीज़ की, ठीक है। ये भी इन्होंने मान लिया। तो उन्होंने क्या किया, तीनों को मिला के कह दिया कि भैया ऐसा है, तीनों लोग सही हो, तीनों की थ्योरी को हम मिला दे रहे हैं। तो ओडम ने लास्टली अपनी थ्योरी ये दे दी, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। कल जो आपका लेक्चर टू इसी का आने वाला है, मतलब पार्ट टू जो हमारा आने वाला है, इसका जो हमारा पार्ट टू आने वाला है, इस पार्ट टू को आप ज़रूर देखिएगा, जिसमें आपको जो है आपको पता चलेगा कैसे कैसे जो है क्लाइमेटिक फैक्टर और एडेफिक फैक्टर जो है और ये सारे फैक्टर्स जो हैं प्रभावित करते हैं फिजिकल और सोशल फैक्टर, कैसे सरकार प्रभावित करती है हमारे फसल निर्धारण को, और कैसे जो है हमारा सोसाइटी समाज प्रभावित करता है। जो हमारा ये पहला वाला आपको फोटो दिखा था, इसको एकदम डिटेल में आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाया जाएगा, तो वेट कीजिए हमारे नेक्स्ट वीडियो का, ठीक है। तब तक के लिए लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जिससे आपको ऐसे नोट्स की पीडीएफ मिलती रहे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।